हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल चैंपियन जैद पर मैं हूँ आपका दोस्त मौमद जैद और दोस्तों आज हम लोग सीखने जा रहे हैं प्रैक्टिस एट 1.25 तो प्रैक्टिस एट 1.5 हम लोग जानते हैं कि काफी डिफिकल्ट है विकॉज इसमें वर्ड प्र है यहां पर लिखा हुआ है two numbers differ by three differ मतलब उनके अंदर की जो उनके बीच की तो difference है वो तीन की है मतलब एक कोई बड़ा number होगा एक कोई छोटा number होगा दोनों के बीच का जो Difference होगा वो 3 का होगा माल लीजे वो No.5 है और दूसरा No.2 है ये बड़ा No. ये छोटा No. नमबर, इन दोनों के बीच का Difference हगर हम लोग देखे तो वो 3 है तो सबसे पहले हम लोग को मालूम नहीं हों कि बड़ा No. कौन सा हो जाएगा x and the smaller number by smaller number कौन सा हो गया y तो greater number x smaller number y अब दोनों की बीच का difference जो है वो 3 का है तो 5 में से मैं 2 माइनस करूं तो मुझे 3 मिल रहा है वैसे ही अगर मैं x में से y माइनस करूं तो मुझे 3 मिलेगा तो यह हो गया हम लोगों का पहला equation तयार तो यहाँ पर लिखेंगे according to the first condition पहली condition जो बताई जा रही हो उसके अनुसार x और y के बीच का difference 3 का है तो यह हो गया equation 2 अब आगे read करते हैं the sum मतलब दोनों के बीच का plus twice the smaller number smaller number मतलब y तो 2y twice मतलब होता है 2 and thrice the greater number is 19 thrice the greater number हो गया x तो 3x is इस आप लोग हमेशा याद रखें equal होता है तो equal 19 तो यह हो गया हम लोगों का दूसरा equation तो according to the second condition second condition क्या कहती है 3x plus 2y is equal to 19 यह हो गया equation 2 समझ में आपको इतना किस कैसे हम लोग यह आ तक पहुचे क्योंकि जो छोटे नंबर का double था छोटे नंबर मतलब y मतलब 2y और triple था greater number का तो 3x वो 19 था इस मतलब equal तो वैसे आप लोग बना सकते हैं अब यहाँ पर बोला है हम लोग यहाँ पर देखते हैं यहाँ minus है यहाँ plus है तो adding करेंगे तो ज्यादा better रहेगा फिर confused नहीं होंगे तो equation 1 में मुझे 2 से multiply करना होगा इसको 2y बनाने के लिए तो multiply by 2 in equation 1 तो 2x minus 2y is equal to 6 यह होगे मेरे equation 3 और 3x plus 2y is equal to 19 यह तो equation 2 था ही अब उसके बाद मुझे adding करना है तो adding equation 2 and 3 तो adding करने के बाद 2, 2 cancel हो जाएगा यह हो जाएगा 5x और मुझे मिलेगा 25 तो x is equal to 25 upon 5 x is equal to 5 चलिए दोस्तों मैंने जो अंताजा मारत होगे विल्कुल सही है मतलब greater number 5 है मैंने तो ऐसी टुक कमार दिया था बट मुझे लगता है कि वो 5 ही है तो अब putting करते हैं putting x is equal to 5 in equation 1 तो x minus y is equal to 3 था तो 5 minus y is equal to 3 हो जाएगा तो minus y is equal to 3 minus 5 तो minus y is equal to minus 2 minus minus get cancel तो y is equal to 2 मतलब बड़ा number है 5 और छोटा number है 3 और अगर आप लोगों को जानना है कि answer सही है नहीं तो condition में रखिए पहली condition यह थी इसमें बैठ रहा है उसके बाद दूसरी condition यह है इसमें भी बैठ रहा है 3 फाज़ा 15 तो टूज़ा 4 15 प्लस 4 19 तो मतलब answer विल्कुल correct है चलिए हम लोग अब next question देखते हैं तो next question में बोला है कि एक rectangle है rectangle में आप लोगों को x और y find करना है और x और y find करने के बाद इसका perimeter और area find करना है तो काफी लंबा समय दोस्तों तो सबसे पहले मुझे बताए rectangle की क्या-क्या properties है जी हाँ सारे angles 90 degree होते हैं opposite angles equal बिल्कुल होंगे क्योंकि सब 90 रहते हैं opposite sides भी equal रहती हैं जी हाँ opposite sides भी equal रहती हैं तो rectangle का नाम ले लेते हैं हम लोग let quadrilateral let the rectangle be quadrilateral ABCD इसको हम लोग ABCD समझ लेते हैं नाम दे दिया हम लोगोंने तो rectangle है तो जो side AB होगी वो side DC के equal होगी मतलब side CD के क्यों क्योंकि opposite sides of rectangle are congruent इतना समझ में आया आपको कि मैंने कैसे equal बताया उसके बाद AB equal है मतलब 2X plus Y plus 8 is equal to 4X minus Y ये भी equal होगा अब equation कितना इसको लेते हैं और solve करते हैं तो 4X वहाँ जाएगा तो minus 4X plus Y, Y वहाँ आएगा तो plus Y, 8 यहाँ आएगा तो minus 8 फिर 2X minus 4X हो जाएगा minus 2X ये plus 2Y ये होगा minus 8 ठीक है अब ये होगा हम लोगों का equation 1 तयार चाहें तो हम लोग इसको reduce भी कर सकते हैं बटा भी जरूरत नहीं है अब उसके बाद दोनों side को देखते हैं A, D और B, C को अब कौन-कौन congruent होगा side A, B, A, D is equal to side B, C same property will come here as well तो A, D हम लोगों का 2Y है और B, C हम लोगों का X plus 4 है तो 2Y minus X is equal to 4 इसको arrange करें तो minus X plus 2Y is equal to 4 ये हो गया equation 2 तयार अब उसके बाद यहाँ minus X है, यहाँ minus 2X है, मतलब subtraction तो करना ही है तो क्यों न 2Y और 2Y का कर दिया जाएं तो चलिए दोनों equation को लिखते हैं तो minus X plus 2Y is equal to 4 ये equation 2 और minus 2X plus 2Y is equal to minus 8 ये equation 1 तो अब subtraction करेंगे हम लोग, यहाँ पे sign change होगी sign change होने के बाद ये दोनों cancel हो जाएंगे और ये minus plus मिला के minus हो जाएंगे तो minus X is equal to 12 तो यहाँ पे minus plus बड़े number की sign होगी because ये plus 1 बन चुका है यहाँ पे subtract भी लिख सकते हो आप लोग, तो putting करेंगे X is equal to 12 in equation 2 में रखते हैं तो minus 12 plus 2Y is equal to 4, तो 2Y is equal to 4 plus 12, 2Y is equal to 16, तो Y is equal to 8 आजाएगा मैंने shortcut में लिख दिया यहाँ पे, तो X और Y find करने के बाद कुछ बच्चे सम वहीं पे छोड़ देते हैं क्यों, क्योंकि उन्हें X और Y मिल गया खेल खतम, बट अभी हम लोगों को perimeter और area find करता है तो क्या मुझे आप लोगों में से कोई बता सकता है कि perimeter का मतलब क्या होता है perimeter का मतलब होता है दोस्तो boundaries, जैसे मेरा एक खेत है यहाँ पे और कुछ जानवर लोग वहाँ पे attack कर रहे है तो attack करने की वज़े से मैंने यहाँ पे wires लगा दी और wires पे काटे बिचा दी है ताकि जानवर ना आपाए तो यहाँ पे जो मैं wire लगाया हूँ यहाँ पे इसको मैं बोलूँगा perimeter तो ऐसी एक rectangle है इसका perimeter मतलब की AB प्लस BC प्लस CD प्लस AD चारों को plus करेंगे तो हम लोगों को perimeter मिल जाएगा और plus करने के लिए हम लोगों को मालूम रहना चाहिए कि AB की पूरी कितनी length है तो XY है बट हम लोगों को XY answer में मिल चुका है तो वहाँ पे वो value रखके हम लोग find कर सकते हैं तो और area का formula तो मालूम है आप लोगों को length into breath तो चलिए रखके हम लोग find कर देते हैं कि आखिर sides कितनी है तो AB हम लोगों का कितना था यह भी हम लोगों का था 2X plus Y plus 8 तो 2X था तो X हम लोगों को मिला 12 और Y मिला 8 तो 2 into 12 plus 8 plus 8 तो 2 12 जा 24 plus 16 40 तो AB हम लोगों का हो गया 40 और AB 40 हो गया तो हम लोगों का DC भी कितना हो जाएगा 40 क्योंकि opposite sides are congruent तो यह 40 40 हो गया और फिर उसके बाद जो हम लोगों का 2Y था तो हम लोगों का जो AD था वो 2Y था तो Y हम लोगों को 8 मिला है तो 2 into 8 is equal to 16 तो AD 16 हो गया तो BC भी कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा same property here तो उसके बाद अभी हम लोगों को क्या find करना है अभी हम लोगों को perimeter find करना है perimeter का formula होता है rectangle का perimeter of rectangle is equal to 2L plus B जब फिर 2 into length plus 2 into breadth भी लोग बोलते हैं तो 240 plus 16 तो 2 into 56 तो यह वह जाएगा 112 तो उसका perimeter कितना था 112 अब area find करते हैं area of rectangle is equal to length into breadth और length कितना है 40 breadth कितना है 16 तो 40 16 जा कितना होता है काफी बड़ा सवाल है 6 40 विकाज 16 4 जा 64 फिर 1 0 तो यह हो गया हम लोगों का perimeter और area तो इस तरीके से हम लोग इस question में क्या किया हम लोगों ने सबसे पहले x और y की value खोजी और x और y का value खोजने के बाद हम लोगों ने उसको इसमें put किया और put करने के बाद हम लोगों को यह answer मिला है तो इस तरीके से यहाँ पे कोई unit नहीं दिया हुआ है तो हम लोग इसको square unit लिख सकते हैं तो यह था हम लोगों का second sum आप चलिए third sum करते हैं और इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ तर्द तीनी sum बता रहा हूँ because इतना काफी है आप लोगों के लिए अभी के लिए समझना तो चलिए इसमें क्या बोलाए देखते है the sum of the father's age and twice the age of his son is 70 ठीक है मतलब कि पापा की age समलीजे 30 है और बेटे का कुछ age है जिसको मिलाके 70 हो रहा है तो पापा की age माल लेते हैं 40 है और जो बच्चा है उसकी age 15 है तो उसका अगर मैं twice करूँ तो 30 plus 40 sum कितना हो रहा है 70 हो रहा है तो उसकी age और पापा की age पापा की age को मैं x assume कर लूँ और बेटे की age को y assume कर लूँ उसके साथ 2 किया जा रहा है मतलब 2y is equal to 70 तो पहला equation हम लोगों को मिल गया x plus 2y is equal to 70 चलिए लिख लेते हैं Let the present age of father be x खाली x रहेगा जी नहीं x years and the present age of his son be y years तो according to the first condition पहली condition के हिसाब से हम लोगों ने जो लिखा है y equation यहाँ पे आ जाएगा और हम लोगों का equation है x plus 2y is equal to 70 अब आगे पढ़ते हैं if we double the age of father मतलब double कर दें अगर हम लोग यह x y यह ठीक है तो इनकी age को अगर हम double कर दें और फिर उसके बाद उसके बेटे की son में हम लोग add करें मतलब बेटे की age में उसको add करें तो answer आ रहा है 95 तो second condition भी मिल गया अब दोनों को solve कर लेते हैं दोनों को solve करने के लिए हम लोगों को किसी न किसी को तो multiply करना ही पड़ेगा इसी में 2 से multiply कर देते हैं तो multiply by 2 in equation first तो 2x plus 4y is equal to 140 होगे equation third और 2x plus y is equal to 95 अब यहाँ पर हम लोग subtracting करेंगे तो subtracting करेंगे तो sign change होगी तो 2x, 2x cancel हो जाएगा यह 3y हो जाएगा और यह 45 तो y is equal to 45 upon 3 y is equal to 15 15 years और y कौन था हम लोगों का? उसका बेटा तो उसके बेटे की एज कितनी है? 15 साल अब putting करके उसके पपा की भी एज निकाल लेते हैं in equation 1 तो x plus 2 15 is equal to 70 x plus 30 is equal to 70 x is equal to 70 minus 30 x is equal to 40 years तो पापा की एज अभी की कितनी है? 40 years और उसके बेटे की एज कितनी है? 15 years present age of father is 40 years and his son is 15 years तो जैसा कि मैंने टुक कमा रहा था वही सही हो गया क्योंकि जाद अता रहसा ही calculation लोग लेते हैं तो यह था हम लोगों का 1 से लेके 3 तक का यह exercise में next lecture में मैं आप लोगों को बाकी का sum भी करवा दूंगा मिलते हैं next lecture में